वार गाइस कैसे हो आप सब सुगात आप सब एक और बैंद न्यू MIUI 11 के वन अप दा बेस्ट इप्स और ट्रिक्स और मोडिफिकेशन के वीडियो सीरीज के उपर और गाइस इस वीडियो में आप सब को बताऊंगे एक अमेजिंग ओसम सा ट्रिक जिस सिग्रेट ट्रिक को यूज करके आप अपने शामी या MIUI 11 डिवाइस का जो नोटिफिकेशन पैनल या स्टेटस बार होता है आप उसे पूरे तरीके से कस्टोमाइज या चेंज कर सकते ह जो देखने में काफ़ी जादा क्लैसी और फेंटस्टिंग टाइप का लुक को प्रोवाइट कर देता है वो भी अपने फोन को बिना रूट किये बिना फोन के बूटलोडर वगरे को अनलॉक किये सो गाइज वीडियो का फीज़दा मज़ेदार एंड इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो दाउट एडिमोस्टिंग टाइम लेट्स रोल दे इंट्रो सबसे पहले तो गाइस मैं आप सबसे एक छोटा सारी क्वेस्ट करना चाहता हूँ प्लीज इसे ध्यान से सुनना अगर आपको इस सिग्रेट ट्रीकिया सिग्रेट एप्लिकेशन पसंद आ जाए एंड अगर आपको लगी ये वीडियो अच्छा था तो प्लीज गाइस अगर आपको इस तरीके का stock iOS का notification panel को apply करना है किसी भी Xiaomi या Mi её 11 के device पर तो आपको इसके लिए कुछ भी नहीं करना होगा आपको बस एक ही application को download करना होगा आपको अपिकेशन को download करने के लिए जाना हमगा Play Store पर एलड़न आपको वहां पर search करना होगा आप वहाँ से भी इस application को डाउनलोड कर सकते हो और उसके बाद download complete हो जाने के बाद आपको simply इस application को उपिन कर देना होगा और उसके बाद आपको notification access का permission दे देना होगा simply आपको यहाँ पर allow पे click करना होगा and then आप पहुत जाओगे notification access के permission के page पे आपको simply यहांपर से allow कर देना होगा उसके बाद आपको यहां पर और एक permission को allow करना होगा जो की allow display over others app का permission इसे भी हम लोग फट겠습니다 allow कर लेते and उसके बाद next आपको last and final permission को allow करना होगा जो की है accessibility का permission simply आपको यहांपर allow पर tap करना होगा and जानोगा more downloaded service पर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा I notify iOS 12 करके तो यह off रहेगा आपको इसे accessibility में जाके इसे on कर लेना होगा बस आपको application पूरी तया से setup complete हो चुगा है उसके बाद आप जब यह अपन left side से नीजी के और swipe करोगे तो आपको यहाँ पर एक notification center देखने को मिल जाएगा और अगर आप right के और से swipe करोगे तो आपको यहाँ पर iOS के control center या control panel देखने को मिल जाएगा जो कि आपको काफी ज़दा amazing लगने वाला है और आपको इस application में काफी सारे features और customization देखने को मिल जाएगा तो अगर आपको कोई भी default music player को add करना है control center से तो आप यहाँ पर choose music player पर जाके आप उस music player को add कर सकते हो और अगर आप चाते हो control center के background या theme को change करना तो simply आपको click करना को select background पर और आपको यहाँ पर चार option देखने को मिल जाएगा is control करके अगर आप इस पर जाओगी तो आपका जो control center है आप उसे उपर रखना चाते हो या नीचे रखना चाते हो आप यहाँ से सेट कर सकते हो तो अगर अगर आप चाते हो किसी भी application को third-party application को add करना तो आप यहाँ पर से add बटन पे click करके या plus-button पे click करके किसी जरूर से comment करके बताना, मैं आपका comment का wait करूंगा, और guys अगर आपने इस वीडियो को अभी तक like नहीं किया, तो please guys इस वीडियो को एक like करके जाना, so guys इस वीडियो को लास तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, आपका दिन शूब हो.